अगर फ्रेंड्स आपके पास Infinix का Note 35G है तो इस वीडियो के अंदर मैं आज आपको बताने वाला हूँ इस फोन की स्मार्ट कॉल सेटिंग के बारे में जिसका यूज करके कॉल को आप स्मार्ट कर सकते हो अगर आपको जाना है कैसे कॉल को स्मार्ट करते हैं तो इस वीडियो को चालू करने के लिए सबसे पहले फोन की सेटिंग में आ जाईए यहां से स्ट्रॉल डाउन कीजिए सिक्यूर्टी ऑफशन पर आपको क्लिक करना होगा यहां पर आपको देखनो मिलेगा फिंगर पेंट ऑफशन पर जब आपको डालना पड़ेगा यहां से आपको स्कॉ का ओफशन देखने को मिल जाएगा इसको अन कर लीजिए जब भी कोई कॉल बगएर आता है उसको आंसर करना चाते तो फिंगर प्रेंट को टच करा दीजिए आपकी कॉल आंसर हो जाएगी तो इस तरह से कॉल को आप आंसर करा सकते हो और भी आपको ऐसे ही फीजर स्पॉन में देखने को मिल जाएंगे तो यहां से आपको सेटिंग में से बापस आ जाना है यहां पर आपको होम सेटिंग में आ जाना होगा अब आपको यहां से स्कॉल डाउन करके नीची को और आना होगा देखने को मिलेगा स्पेशल फंक्शन सिंपल आप यहां क्लिक करेंगे यहां से call down करेंगे देखने को मिलेगा action and gesture इस option पर जब आप क्लिक करेंगे तो rise to ear का एक option आपके सामने होगा इसको भी आप on कर लीजिए अब आपके phone पर कोई भी call बगर आती है और आप उस call को answer करना चाहते हो तो fingerprint को पर अगर आपनी touch कर देंगे finger तब भी call answer हो जाएगी नहीं तो नहीं करेंगे simple ring होते है phone को कानकियों ले जाएगे तब भी call आपकी automatically answer हो जाएगी तो यहां पर इस feature का आप जरूर सा use कर सकते है smart call के अंदर यहां से आप एक बार back button को press करते हैं तो आपको यहां पर देखने मिलेगा flash phone call का feature इस feature को on करने के वाद आपके phone पर को आपको एक step बापस आना होगा access limit पर जब आप क्लिक करते हैं तो यहां पर आपको scroll down कर लेना होगा अब आपको यहां पर देखने को मिल जाता है power button and call का feature इस feature को on करने के वाद आप call को disconnect करना चाहते हो तो simple power button को press कर देचिए आपके call cut हो जाएगी तो friends इन फीचर्स का यू आपको बाइन तेक केर